Everyone, uh, welcome back to this series that we have started. ये सीरीज़ हमने वन लाइनर currentaffairs के लिए शुरू करी थी और uh, पिछली सीरीज़ में हमने सितंबर 2021 किया था, अब हम अगस्त करेंगे और जल्दी से इसको देख लेते हैं ताकि आप लोगों का मैक्सिमम बेनिफिट है उस चीज़ से। आइए शुरू करते हैं। uh, पोषण अभियान 2021, तो आपको बस ये जानना ज़रूरी है कि एक पोषण अभियान है जो चल रहा है और दो इसकी वीकली थीम्स भी होती हैं। ये वीकली थीम्स को जानना इतना ज़रूरी नहीं, हालाँकि ये टर्म ज़्यादा ज़रूरी है। उसके बाद आते हैं आईआरसीटीसी के ऊपर न्यूज़ आइटम है कि भारत दर्शन एक स्पेशल टूरिज्म ट्रेन जो है इंडियन रेलवे लॉन्च कर रहा है, जो कि नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट चारों रीजन को कवर करेगा। एनआईएफटी दिल्ली ने एक, ये एक नेशनल साइजिंग सर्वे कर बना रहे हैं जिसमें ये सारा एंथ्रोपोमेट्रिक डेटा इकट्ठा करेंगे ताकि एक इंडिया स्पेसिफिक साइज जो है वो क्रिएट किया जा सके। तो एनआईएफटी दिल्ली। उसके बाद आइए फिट इंडिया मोबाइल ऐप, ये क्यों बनाई जा रही है? ये जो फिट इंडिया मूवमेंट है उसकी सेकंड एनिवर्सरी को कमेमोरेट करने के लिए ये बनाई जा रही है। उसके बाद देखिए ये बाकी के पॉइंट्स इतने इंपॉर्टेंट नहीं है। आगे आते हैं, जो first food park for tribals है वो कहाँ बन रहा है? बस्तर ज़िले में, छत्तीसगढ़ में, ठीक है। उसके बाद देखिए नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड, ये क्यों ज़रूरी है? ये जो बोर्ड है इसने एक डिजिटल प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है जिसका नाम है ई गोपाला, ठीक है। ये डेयरी फार्मर्स के लिए to provide real time information animal health nutrition breed development के लिए, ठीक है। तो किसने डेवलप किया ये? नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड ने। उसके बाद आइए भारत सीरीज, जिसको बी एच सीरीज भी बोलते हैं, ये एक नया रजिस्ट्रेशन मार्क है जो गाड़ियों के लिए जिसको यूज़ किया जाएगा और ये ministry of road transport and highways ने इसको इंट्रोड्यूस किया है। उसके बाद आते हैं एक, अ, गुवाहाटी असम में एक स्किल इंस्टीट्यूट जो है वो सेटअप किया जा रहा है, किसके अंडर? इंडियन मैरीटाइम यूनिवर्सिटी के अंडर, ठीक है। तो गुवाहाटी में ये सेट किया जा रहा है। उसके बाद देखते हैं ये इंपॉर्टेंट एक आइटम है जिसमें नीति आयोग और सिस्को सिस्टम, सिस्को सिस्टम एक मल्टीनेशनल कंपनी है, इन्होंने मिलकर W E P N E X T, N X T sorry, ये शुरू किया है। ये अगला फेज है इसका, डब्ल्यू ई पी मतलब वुमेन एंटरप्रेन्योरशिप प्लेटफॉर्म। तो इस तरीके का क्वेश्चन आ सकता है कि कौन सी कंपनी है, कंपनी का नाम दे देंगे, तो सिस्को सिस्टम्स है उसका नाम, ठीक है। उसके बाद आइए एक शिप रिपेयर फैसिलिटी है वो भी शुरू की जा रही है गुवाहाटी असम में। गुवाहाटी असम का पहले भी जिक्र हुआ था। ये जो है ये inland water authority of India ये जो है और साथ में हुगली कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड, ये दोनों ने एमओयू साइन किया और ये यहाँ पर शिप रिपेयर फैसिलिटी बना रहे हैं। उसके बाद देखिए सिक्किम और त्रिपुरा, ये नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स क्यों न्यूज़ में है? क्योंकि इन दोनों स्टेट्स के जितने डिस्ट्रिक्ट हैं वो सारे फ्रंट रनर कैटेगरी में आते हैं। अगर आप फॉलो करते हैं न्यूज़ तो जो एसडीजी इंडेक्स रिपोर्ट है उसके अंदर डिस्ट्रिक्ट को एस्पिरेंट अचीवर और फ्रंट रनर की कैटेगरी में डाला जाता है। तो इन दोनों नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स का के लिए एक special north east region district SDG index है, उसमें इन इनके सारे डिस्ट्रिक्ट जो है वो फ्रंट फ्रंट रनर कैटेगरी में आते हैं, ठीक है। उसके बाद आइए सिक्किम की ही न्यूज़ है कि पहली पोजीशन जो मिली है उसको नॉर्थ ईस्ट रीजन में तो इसमें इसका ईस्ट सिक्किम जो है वो फ़र्स्ट पोजीशन लेके आता है, ठीक है? उसके बाद आते हैं कि सर्वे ऑफ़ इंडिया के बारे में, ये अगर आप न्यूज़ पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं, वैसे इतना ज़रूरी नहीं है बट सर्वे ऑफ़ इंडिया के बारे में कि कौन सा इंस्टीट्यूट है जिसने जियो स्पेशल इंडस्ट्रीज़ के साथ एमओयू साइन किया है for geo spatial skill development तो वो है सर्वे ऑफ़ इंडिया, ठीक है? उसके बाद आते हैं ICAR Indian Council of Agriculture Research ये एक ज़रूरी इंस्टीट्यूट ये रिसर्च इंस्टीट्यूट है, ये काफ़ी बार न्यूज़ में भी आता है तो इन्होंने जो है एक national food and nutrition campaign for farmers ये ऑर्गेनाइज किया है, ठीक है? उसके बाद ये की टर्म सुनिए, समृद्धि, इसका फुल फॉर्म है startup accelerator for M E I T Y ministry of information technology for production innovation development and growth ठीक है? तो ये न्यूज़ आइटम ज़रूरी नहीं है बट ये समृद्धि जो है, ये ज़रूरी है, ये पूछ सकते हैं आपको। आइए अगले पॉइंट पे। ई श्रम पोर्टल क्या है? एक नेशनल डेटाबेस है अनऑर्गेनाइज वर्कर्स का, जो कि ministry of labour and employment ने बनाया है, ठीक है? तो ई श्रम पोर्टल। उसके बाद आइए, ये ईज 4.0 ये ईज जो है, ये काफ़ी बार न्यूज़ में और अखबार में आपने पढ़ा होगा, ये रिफॉर्म्स के लिए है पब्लिक सेक्टर बैंक्स में, ठीक है? तो ये ईज 4.0 इसका फुल फॉर्म भी पढ़ लीजिए enhanced access and service excellence ठीक है? इसी के रिलेशन में अगली न्यूज़ भी सेम यही है कि कौन से बैंक को बेस्ट अवार्ड मिला है तो इसमें एसबीआई, बैंक ऑफ़ बड़ौदा और यूनियन बैंक ऑफ़ इंडिया। तो दो चीज़ें, ईज और ये अवार्ड किसको मिला है। उसके बाद चलते हैं मिनिस्ट्री ऑफ़ जल शक्ति में। जो मिनिस्ट्री ऑफ़ जल शक्ति है, इसने एक ये प्रोग्राम शुरू किया, इसका नाम है सुजलम, ठीक है? तो जल से आप इसको लिंक कर सकते हैं कि जल जल शक्ति सुजलम। इसमें क्या है, हंड्रेड डेज़ कैंपेन है, जिसमें मोर एंड मोर जो ओडीएफ प्लस जो विलेज है, ओडीएफ मतलब ओपन डेफिकेशन फ्री विलेजेस जो है वो क्रिएट करने के लिए, उसको बढ़ावा देने के लिए ये सुजलम जो कैंपेन है ये चल रहा है, ठीक है? उसके बाद देखिए ये स्टेट्स के बारे में आप पढ़ सकते हैं कि कौन से कौन से स्टेट्स हैं। अब ये सारे आठ के आठ नॉर्थ ईस्ट के स्टेट्स ही दिए हुए हैं इन्होंने यहाँ पर, तो आप ये पढ़ के एक बार रिवाइज कर सकते हैं कौन से हैं। अगले पॉइंट पे आइए, largest milk producing state India का कौन सा है? उत्तर प्रदेश। सत्रह प्रतिशत पूरे देश भारत का उत्तर प्रदेश ही बनाता है, ठीक है। उसके बाद आइए, ये युक्त धारा जियो स्पेशल प्लानिंग पोर्टल, ये एक पोर्टल है, ठीक है, जो union ministry of rural development Panchayati Raj है, उन्होंने ये निकाला है। और ये किस लिए निकाला है? ये मनरेगा के अंडर नए एसेट्स जनरेट करने के लिए रिमोट सेंसिंग और जीआईएस बेस्ड इंफॉर्मेशन के साथ। तो ये युक्त धारा अगर आप कहीं पढ़े तो आपके ऑटोमेटिकली दिमाग में आ जाएगा कि ये मनरेगा से रिलेटेड है, ठीक है। एडीबी, एशियन डेवलपमेंट बैंक, एक एक बहुत इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है जो आप इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन पढ़ते हैं। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एडीबी के साथ एक ये साइन किया है, जिसमें 500 मिलियन का लोन देगा बेंगलोर मेट्रो के लिए।
आइए आगे बढ़ते हैं। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ, अब यहाँ पर आप देखिए ये न्यूज़ आइटम इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट यहाँ पर ये जो इन्होंने लोकेशंस दी हैं ये बहुत ज़रूरी हैं। National institute of animal biotechnology Hyderabad, तो ऐसे पूछ सकते हैं कि national institute of animal biotechnology कहाँ है, तो ये हैदराबाद में है। और national centre for cell science ये कहाँ है, पुणे में है, ठीक है। तो animal biotechnology Hyderabad, cell science Pune. आगे बढ़ते हैं, ये न्यूज़ हमने कल भी करी थी कि लार्जेस्ट जो फ्लोटिंग सोलर फोटोवोल्टेइक प्रोजेक्ट है वो कहाँ पर है, विशाखापट्टनम में, आंध्र प्रदेश में, और ये एनटीपीसी कर रहा है, ठीक है। आगे आइए कि जो चमोली डिस्ट्रिक्ट में क्या है उत्तराखंड में, हाईएस्ट ऑल्टीट्यूड हर्बल गार्डन ये बनाया जा रहा है, ठीक है। माना विलेज है चमोली डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। एक संस्कृत वीक भी आयोजित किया जाता है, ये देखिए अगस्त के महीने में, तो ये पूछ सकते हैं कि कौन से महीने में चलता है संस्कृत वीक, ठीक है। आ, उसके बाद आइए आप देखिए आईआईटी कानपुर के बारे में न्यूज़ है कि उसने एक सेंटर बनाया है, शिवानी सेंटर, और ये कहा किस चीज़ के लिए बनाया है, ये बनाया non English medium educational background के बच्चों के लिए, तो उनको एजुकेशन प्रोवाइड होती है यहाँ से, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पर आ जाइए कि वाटर प्लस कैटेगरी में कौन सा स्टेट आया है, ये, ये हैदराबाद आया है। हैदराबाद सिटी की बात कर रहा है ये कि ministry of housing and urban affairs ने हैदराबाद को वाटर प्लस कैटेगरी में डाला है। यहाँ पर क्लीननेस इन रिवर्स में ऑब्जर्व की गई है, ड्रेनेज सिस्टम्स क्लीन करे हैं यहाँ पर। तो ये, ये जो इम्पोर्टेंट है, स्वच्छ सर्वेक्षण जो है ये इम्पोर्टेंट एक है, आपको पढ़ना चाहिए इसके बारे में। उसके बाद आइए यहाँ पर अगले पॉइंट पर कि नेशनल, अच्छा यहाँ पर आप देखिए ये न्यूज़ इंपॉर्टेंट नहीं है, बट यहाँ पर नेशनल डेयरी रिसर्च इंस्टीट्यूट है, ये कहाँ पर है, करनाल हरियाणा में। तो अगर हरियाणा के पेपर में ऐसा कुछ डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि ये कहाँ पर पड़ता है, तो करनाल में पड़ता है, ठीक है। उसके बाद आते हैं हम कि किस स्टेट को बेस्ट वाइल्ड लाइफ और इको टूरिज्म का अवार्ड मिला है, तो मध्य प्रदेश को मिला है। मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा टाइगर रिजर्व भी हैं, आप जानते होंगे, तो बेस्ट वाइल्ड लाइफ का अवार्ड मिला है, best wild life and eco tourism का, ठीक है। उसके बाद आइए अगले पॉइंट पे आते हैं हम यहाँ पर। यहाँ पर लिखा है कि जो ये अमृत महोत्सव है श्री शक्ति चैलेंज, ठीक है, ये किस लिए है, to encourage technology solutions developed by women entrepreneurs, ठीक, और किसने किया है, तो यहाँ पर अब अगर ये टेक्नोलॉजी है तो इलेक्ट्रॉनिक्स और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी ही होगा, ठीक है। अच्छा फिर ये देखिए कि इंडिया में एक ये न्यूज़ इंपॉर्टेंट नहीं, बट आपको वैसे ध्यान में रखना चाहिए कि एक इंडिया में फाइव स्टार रिजॉर्ट है, कॉर्पोरेट सेक्टर में भी बनाया गया है, तो कॉर्पोरेट सेक्टर की रीच देखिए आप कि फाइव स्टार रिजॉर्ट्स भी बनाने लगे हैं वो, ठीक है। इंडिया का और वर्ल्ड का पहला म्यूजियम जो है ट्रैम में, वो कहाँ पर है, कोलकाता में। वो इसलिए भी है क्योंकि कोलकाता में आप देखेंगे वेस्ट बंगाल में कि ट्रैम्स अभी भी चलते हैं। ट्रैम्स वो ट्रेन होती हैं छोटी छोटी जो सड़कों पर चलती हैं, आपको आपने फ़ोटो देखी होगी कभी उसकी, ठीक है। नेशनल हाइड्रोजन मिशन, ये इंपॉर्टेंट है, हाइड्रोजन मिशन काफ़ी न्यूज़ में भी रहा है। तो ये जो इनिशिएटिव है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इंडिया का to become the global hub of green hydrogen and also largest exporter ठीक है? तो आप ये भी पढ़ सकते हैं कि ग्रीन हाइड्रोजन क्या है, ग्रे हाइड्रोजन क्या है, ब्लू हाइड्रोजन क्या है, ये भी आप पढ़ सकते हैं, ये भी आपके इंपॉर्टेंट हो सकता है। चंडीगढ़ के बारे में न्यूज़ है कि चंडीगढ़ जो है पहला क्या रैंक पहली आई है उसकी यूनिट टेरिटरी कैटेगरी में किस चीज़ के लिए? Quality of life for elderly index ठीक है? तो इसमें चंडीगढ़ यूटी में आता है, फिर नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स में मिजोरम आता है, ठीक है? अच्छा ये भी एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, कवर भी हुई है ये कि ट्री सिटी का जो वो, वो मिला है, टाइटल मिला है, किसको मिला है? हैदराबाद को। और ये किसने दिया? आर्बर डे फाउंडेशन ने दिया है और एफएओ ने मिलके ये ये आप इसको अवार्ड दिया ये क्वेश्चन यूपीएससी के इस बार के प्रीलिम में ही पूछा गया है। उसके बाद आते हैं कि यहाँ पे आइए ये कि जो national intellectual property award 2020 ठीक है, ये किसने दिया है? सीआईआई ने। तो ये इंपॉर्टेंट है, किसको मिला ये एमिटी यूनिवर्सिटी इतना ज़रूरी नहीं, बट जो नेशनल इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी अवार्ड है ये कौन देता है? सीआईआई देता है, ठीक है। किगाली अग्रीमेंट के बारे में आपने पढ़ा होगा, किगाली एग्रीमेंट क्या है, ठीक है। तो ये ये उसी न्यूज़ को कवर कर रहा है। उसके बाद देखिए कि अंडमान निकोबार आइलैंड में ये इंपॉर्टेंट न्यूज़ आइटम है कि यहाँ पर जो national mission of edible oils है, तो यहाँ पर इस स्कीम को, सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम को यहाँ पर फोकस करते हुए अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स में इसको लॉन्च किया गया है, ठीक है। तो national mission on edible oils. उसके बाद आइए यहाँ पर आप open network for digital commerce initiative, ये किसने किया है? डीपीआईटी ने, department for promotion of industry and internal trade, ठीक है। उसके बाद आइए first state in the country that introduce the tenancy act, जिसने जो टेनेंसी एक्ट के ऊपर पीछे बात चल रही थी, तो वहाँ पे एक रेंट अथॉरिटी बनाया जा रहा है। ये कौन सा स्टेट है? असम, असम में हो रहा है ये, ठीक है। व्हीकल स्क्रैपेज पॉलिसी के बारे में आपने पढ़ा होगा कि ये एक पॉलिसी बनाई जा रही है सरकार द्वारा, जिसमें पुराने और पॉल्यूटिंग व्हीकल जो हैं उनको फेज आउट किया जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए ये एक साइंस म्यूजियम भी है जो कि मणिपुर में बनाया जा रहा है, ठीक है। आगे चलते हैं ऑपरेशन ब्लू फ्रीडम पे, ये भी काफ़ी न्यूज़ में रहा है। ये एक ग्रुप ऑफ पीपल जो डिसेबिलिटीज़ के साथ हैं वो सियाचिन ग्लेशियर पे जा रहे हैं, एक्सपीडिशन कर रहे हैं एक नया वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाने के लिए। तो ये ऑपरेशन ब्लू फ्रीडम है, उसके बारे में है, ठीक है। अगेन जैसे हमने पीछे पढ़ा था, वाटर प्लस कैटेगरी में इंदौर भी आता है, ठीक है। उसके बाद देखिए ये भी आप एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ आइटम लीजिए कि gems and jewellery export promotion council, ऐसा भी एक काउंसिल होता है, ठीक है। उसने डेवलप किया इंडिया का पहला diamond auction cum exhibition centre Surat में, ठीक है। उसके बाद देखिए पहला नेशनल पार्क जो है जहाँ पे सैटेलाइट फ़ोन्स जिनको वहाँ पर रेंजर्स को दिए गए हैं, काजीरंगा, ठीक है। आइए अब हम इसके आखिरी में आ गए हैं, हमारे प्रेजेंटेशन के भी ख़त्म हो जाएगी जल्दी से। आ, उसके बाद देखिए कि जो पहल जो स्टेट है जिसको पहला रैंक दिया गया है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स इंडेक्स में, वो कौन सा है? पंजाब है।
ठीक है। उसके बाद देखिए कि एक मोबाइल ऐप है इंडिया की, नई mobile app, India new mobile app, जो कि अलर्ट करेगी लोगों को about thunder and monitoring the lightning activities. इसका नाम है दामिनी, ठीक है। तो ये फार्मर्स और, अ, मतलब जो रिलेटेड पीपल हैं वो इसका यूज़ कर सकते हैं, लाइटनिंग कर, अगर मॉनिटर करना है उनको लाइटनिंग के बारे में या उससे रिलेटेड जो डिजास्टर होते हैं उनके बारे में, ठीक है। तीन हैंडीक्राफ्ट, अ, विलेजेस हैं, हैंडलूम क्राफ्ट विलेजेस हैं, वो सेटअप हो रहे हैं अंडर मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल्स, ठीक है। तो ये आप जगह देख सकते हैं। अच्छा, फिर ये आपको पता ही होगा कि खेल रत्न अवार्ड है, उसको रीनेम कर दिया गया है मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड से, ठीक है। उसके बाद देखिए, अ, यहाँ पर आप आ जाइए, skill acquisition and knowledge awareness for livelihood promotion scheme, ठीक है। ये एक स्कीम है जो कि वर्ल्ड बैंक इसके, इसको लोन भी दे रहा है, और ये जो मिनिस्ट्री तो आप गेस कर ही सकते हैं कि ये स्किल डेवलपमेंट के अंडर, अंडर आता है, बट यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है कि वर्ल्ड बैंक जो है वो इसको लोन दे रहा है, ठीक है। आइए उसके बाद देखते हैं कि, अ, ये पीएम दक्ष, ये पीएम दक्ष के बारे में आपको पता होना चाहिए कि पीएम दक्षता और, अ, कुशलता संपन्न हितग्राही योजना, आपको उस योजना का नाम पता होना चाहिए, हो सकता है आपको थोड़ी कंफ्यूजन हो, ठीक है, तो आप इसको दोबारा देख सकते हैं। ये इंपॉर्टेंट न्यूज़ आइटम है कि हेल्थ क्वेस्ट, ये एक, अ, स्टडी है हेल्थ क्वेस्ट के नाम से, health quality upgradation enabled by space technology, ठीक है। तो आपको हेल्थ पढ़ के लग सकता है, कंफ्यूजन हो सकती है कि ये, अ, हेल्थ मिनिस्ट्री के अंडर आता है, बट ये जो स्टडी है ये इसरो कंडक्ट कर रहा है, ठीक है, इसरो ने कंडक्ट किया है इसको। उसके बाद देखिए कि ये इंपॉर्टेंट एक और न्यूज़ है बिहार के लिए कि कोविड नाइन्टीन के बायोमेडिकल वेस्ट मैनेजमेंट के लिए यहाँ पर एक pilot decentralise biomedical waste incinerator बनाया जा रहा है, ठीक है, कहाँ पर? बक्सर म्युनिसिपैलिटी बिहार में, ठीक है। उसके बाद देखिए ऑपरेशन ग्रीन, ऑपरेशन ग्रीन के अंडर कौन से कौन से तीन चीज़ें आती हैं, टमेटो, अनियन और पोटैटो, तो इनकी प्रोडक्शन इंक्रीज करने के लिए ऑपरेशन ग्रीन है, ठीक है। इसके बाद देखिए ये अब ये न्यूज़ आइटम इतनी काम की नहीं, बट आपके काम का जो पार्ट है वो ये है कि इन, इनलैंड वेसल्स एक्ट, तो ऐसे क्वेश्चन आ सकता है कि इनलैंड वेसल्स एक्ट जो है वो कौन से साल का है, तो वो 1917 का है, और अब जो बनाया जा रहा है वो 2021 में बनाया जा रहा है, ठीक है। तो ये थी हमारी न्यूज़ आइटम सारी की सारी, और उम्मीद करता हूँ कि आपको अच्छा भी लगा होगा और आपको इससे वैल्यू एडिशन भी हुआ होगा। Do like and subscribe हमारे चैनल को, आप थम्स अप ज़रूर दीजिए, और अगर कोई क्वेरी है तो कमेंट्स में ज़रूर डालिए ताकि हम रेलेवेंट टॉपिक्स पे आपकी हेल्प के लिए कंटेंट बना सकें। Thank you very much.